महोदय, मैं इस सदन का ध्यान स्थानीय को रोजगार के मामले में आकर्षित करना चाहूंगा। अध्यक्ष महोदय, मैं उस पश्चिमी rajasthan के उस सीमांत क्षेत्र से आता हूं जहां हमेशा से भौगोलिक रूप से अभाव रहे, रोजगार के कोई साधन नहीं थे। हमारे लोग रोजगार के लिए, व्यापार के लिए देश के अलग अलग हिस्सों में गए और उन्होंने अपना काम किया। वर्तमान में स्थितियां परिस्थितियां अलग है। हमारे उस क्षेत्र में कई सारी मल्टीनेशनल कंपनीज आई है और व्यापार के लिए तमाम जितनी भी मल्टीनेशनल कंपनीज आई है उस क्षेत्र की तरफ से, उस क्षेत्र के आम लोगों की तरफ से मैं उनका स्वागत करता हूं।
भाई अभी जीरो our चल रहा है। माननीय सदस्य, माननीय मंत्री महोदय, अपने सीटों में विराजो, आपके कमरे में आ जाएंगे।
साथ ही आपके माध्यम से, इस सदन के माध्यम से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि हमारे स्थानीय जितने युवा हैं उनको उन मल्टीनेशनल कंपनीज में रोजगार मिले ताकि वहां के युवा मुख्य धारा से जुड़ सके। आप देखेंगे कि कर्नाटका में भी थोड़े दिन पहले एक नया बिल लाया गया जिसमें 50% रिजर्वेशन की बात की गई, स्थानीय को रोजगार में वरीयता की बात की गई। कुछ दिन पहले हरियाणा में एक बिल पे डिस्कस हुआ जिसमें कहा गया कि साहब स्थानीय को रोजगार के लिए हम 70 से 75% तक स्किल और अनस्किल में हम रिजर्वेशन देंगे। मेरा निवेदन रहेगा प्रदेश की सरकार से कि आप स्थानीय को रोजगार दें, युवाओं को आगे बढ़ने का एक मौका दें। अगर वहां पे स्थानीय कंपनियों में युवाओं को मौका मिलेगा तो निश्चित रूप से वो बॉर्डर मजबूत हो पाएगा, वो सीमांत क्षेत्र मजबूत हो पाएगा। आज के समय में तमाम युवा साथी बेरोजगारी के उस आलम से गुजर रहे हैं और दर दर की ठोकरें खाने पे मजबूर हैं। उनकी पीड़ा को समझना चाहिए और स्थानीय को वहां की मल्टीनेशनल कंपनीज में, चाहे वो सोलर की हो, विंड की हो, पेट्रोकेमिकल की हो और तमाम सारी मल्टीनेशनल कंपनीज में उन युवाओं को रोजगार के नए संसाधन देने चाहिए। और साथ ही साथ मेरा निवेदन रहेगा कि उनको स्किल के रूप में, उनको अच्छी स्किल देके तैयार भी करने की जिम्मेदारी प्रदेश की सरकार की और हम सब की मिलकर होनी चाहिए। मेरा निवेदन रहेगा कि स्थानीय को आप रोजगार देने का श्रम करावें। धन्यवाद।
श्री विकास चौधरी।